सभी विद्वत जनों को नमस्कार। मैं Nagesh Kumar Pandey, प्रवक्ता D Ed S C B I. साथियों, आज की हमारी इस चर्चा का विषय है RPWD ACT 2016 में वर्णित 21 प्रकार की विकलांगताएं, उनका नाम तथा पहचान के लक्षण। सर्वप्रथम जरा हम RPWD ACT के परिचय से शुरुआत करते हैं। 2007 में भारत ने UNCRPD, United Nation Convention Rights of Person with Disability Act पर हस्ताक्षर किए और इसकी पुष्टि करने के बाद विकलांग अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे, पीडब्ल्यूडी एक्ट अधिनियम उन्नीस सौ पंचानवे के स्थान पर एक नया कानून बनाने की प्रक्रिया सन 2010 में यूएनसीआरपीडी के साथ अनुपालन करने के लिए प्रारंभ की। परामर्श बैठकों और मसौदा प्रक्रिया की श्रृंखला के बाद पीडब्ल्यूडी एक्ट 2016, जिसे रिवाइज करके आरपीडब्ल्यूडी अधिनियम 2016 के अधिकार संसद के दोनों सदनों द्वारा पारित किए गए। राष्ट्रपति की सहमति प्राप्त करने के बाद इसे 28 दिसंबर सन 2016 को अधिसूचित किया गया। यह दिव्यांगजनों के अधिकार का अधिनियम पीडब्ल्यूडी एक्ट उन्नीस सौ पंचानवे में वर्णित सात दिव्यांगताओं के स्थान पर 21 प्रकार की दिव्यांगताओं की बात करता है। आज हम 21 प्रकार की विकलांगताएं कौन-कौन सी हैं, उनके क्या-क्या नाम हैं और सामान्य पहचान के लक्षण क्या हैं, तो आइए क्रम से देखते हैं। पहली दिव्यांगता जो RPWD ACT में रखी गई उसका नाम है मानसिक मंदता, मेंटल रिटार्डेशन। मानसिक मंदता से अभिप्रेत वह व्यक्ति माना जाएगा जिसे किसी तथ्य को समझने अथवा किसी शब्दों को बोलने में कठिनाई का अनुभव हो अथवा अभिव्यक्ति करने में कठिनाई महसूस हो रही हो, वह अपनी अभिव्यक्ति न कर पा रहा हो।
अगर कोई ऐसा व्यक्ति है जिसको बोलने में, समझने में या अपनी अभिव्यक्ति करने में समस्या आ रही है तो उसे मानसिक मंदता की श्रेणी में रखेंगे। दूसरी विकलांगता ऑटिज्म रखी गई, ऑटिज्म स्पेक्ट्रम डिसऑर्डर। इसके लक्षणों के बारे में बताया गया कि ऐसी विकलांगता से, सॉरी, इस प्रकार की विकलांगता से अभिप्रेत उन व्यक्तियों को माना जाएगा जो किसी कार्य पर ध्यान केंद्रित करने में कठिनाई महसूस करते हों अथवा आंखें मिलाकर बात न कर पाते हों, गुमसुम रहते हों, चुपचाप रहते हों, स्वयं में खोए रहते हों और किसी प्रकार की सामाजिक गतिविधि में पूर्ण रूपेण भाग लेने से बचते हों, अर्थात एकांत सेवी हों। इस प्रकार के जनों को ऑटिज्म में रखा गया। RPWD ACT में तीसरी विकलांगता सेरेब्रल पॉलिसी, पोलियो या नर्व इंजरी रखी गई। इनके लक्षणों को बताया गया कि इस प्रकार से पीड़ित व्यक्ति, उनके पैरों में जकड़न होगी, हाथों में जकड़न होगी, इन्हें चलने फिरने में कठिनाई महसूस होगी, इनकी चलन क्रिया सामान्य व्यक्तियों के जैसे नहीं होगी, सामान्य से विलग इनकी चलन क्रिया होगी, हाथ से काम करने में कठिनाई होगी, हाथ का सामान्य स्तर जैसे सामान्य जन हाथ को रखते हैं इस तरीके से नहीं होगा, उसका एंगल अलग बनेगा। अर्थात स्वरूपात्मक दृष्टि से भी देखने पर पैरों में जकड़न, पैरों के स्वरूप में बदलाव, चलने में सामान्य जनों से अलग अवस्था और हाथों में टेढ़ापन या हाथों से काम करने में कठिनाई का अनुभव ऐसे व्यक्तियों को होगा। अब चौथी विकलांगता की बात करें तो मानसिक रोगी, मेंटल इलनेस। इस प्रकार से <clears throat> सॉरी इस विकलांगता से पीड़ित व्यक्ति अस्वाभाविक व्यवहार प्रदर्शित करता है, स्वाभाविक व्यवहार नहीं करता है, अस्वाभाविक सामान्य से हट के व्यवहार करता है, खुद से बातें करता है, अपने में खोया रहता है, भ्रम जाल में रहता है, मतिभ्रम में रहता है, व्यसन अत्यधिक करता है, अर्थात नशे का सेवन अधिक करता है, किसी से डरता है, भयग्रस्त रहता है, उसे हमेशा भय सताता है, उसे लगता है कि मेरा कुछ हो जाएगा, सब मेरे ऊपर कुछ अलग कर देंगे, मार डालेंगे, कुछ और करेंगे, वह भयग्रस्त रहेगा और जिसके कारण वह गुमसुम रहता है।
अब पांचवी विकलांगता की बात करें, श्रवण बाधिता, हियरिंग इंपेयरमेंट। इस प्रकार की विकलांगता से पीड़ित व्यक्ति बहरेपन का शिकार होगा, वह शब्दों को सुन नहीं पाता है अथवा ऊंचा सुनता है या तो कम सुनता है। अब अगर हम इसके अगली विकलांगता पे चलें तो मूक निशक्तता, स्पीच इंपेयरमेंट। इस प्रकार की विकलांगता से पीड़ित बालक बालिकाओं अथवा जनों में बोलने में कठिनाई होती है, सामान्य बोली से अलग बोलते हैं, तुतलाकर बोलते हैं, ऐसा बोलते हैं जो समझ में न आए। इनकी शाब्दिक भाषा समझ से परे होती है, ये सामान्य से विलग बोलते हैं। अब हम इसके आगे चलें तो सातवीं विकलांगता जो RPWD ACT में रखी गई वह है दृष्टिबाधिता, ब्लाइंडनेस। इस प्रकार की विकलांगता से पीड़ित व्यक्ति को देखने में कठिनाई होती है, वह पूर्ण दृष्टिहीन होता है, पूरी तरीके से वह दृष्टिहीन होता है, बिल्कुल देख नहीं सकता है। अब आगे चलें तो RPWD ACT में आठवीं विकलांगता अल्प दृष्टिबाधिता रखी गई, लो विजन। इस प्रकार की विकलांगता से पीड़ित व्यक्ति कम देखता है, सामान्य जनों से कम दिखाई देता है, और ऐसी स्थिति तब मानी जाएगी जब वह व्यक्ति संपूर्ण उपस्थित तकनीकी उपकरणों की सहायता के पश्चात भी इस बात की शिकायत करे अथवा साठ वर्ष से कम आयु की स्थिति में रंगों की पहचान न कर पाए। हरा क्या है, पीला क्या है, नीला क्या है, गुलाबी क्या है, इस पहचान न पाए, रंगों की पहचान न आए तो ऐसे व्यक्तियों को अल्प दृष्टिबाधिता की श्रेणी में रखते हैं। अब जब हम लोग इससे आगे बढ़ते हैं तो RPWD ACT में नौवीं विकलांगता जो रखी गई वह चलन निशक्तता, लोकोमोटर डिसेबिलिटीज। इस विकलांगता से पीड़ित व्यक्ति के लक्षण बताए हैं, हाथ या पैर दोनों की निशक्तता, अर्थात एक हाथ का न होना, दोनों हाथों का न होना, एक पैर का न होना, दोनों पैरों का न होना, पैरों में तिरछापन होना, हाथों में तिरछापन होना, सामान्य जैसे पैर न होना, लकवा की स्थिति होना, या हाथ या पैर का अर्ध भाग से, कलाई से, घुटने से या और कहीं से कट जाना। इस प्रकार की स्थिति से पीड़ित व्यक्ति चलन निशक्तता की श्रेणी में रखा जाता है। अब RPWD ACT में दसवीं विकलांगता की जब बात की जाती है तो उसमें दसवीं विकलांगता को जो रखे हैं वह कुष्ठ रोग से मुक्त, कुष्ठ रोग से मुक्त लेप्रोसी क्यूरेड। इस विकलांगता से पीड़ित व्यक्तियों के लक्षण बताते हुए उन्होंने कहा कि हाथ या पैर या अंगुलियों में विकृति, हाथ में विकृति होगी, पैर में विकृति होगी, अथवा तो हाथ की अंगुलियों में या तो पैर की अंगुलियों में विकृति होगी। अंगुलियां टेढ़ी होंगी, हाथ टेढ़ा होगा, पैर टेढ़ा होगा, शरीर की त्वचा पर रंगहीन धब्बे होंगे, हाथ या पैर या अंगुलियां सुन्न हो जाएंगी, उनमें किसी प्रकार का मूवमेंट नहीं होता है, छूने पर पता नहीं चलता है। इस तरीके की अगर स्थिति है तो उन्हें लेप्रोसी क्यूरेड पर्सन, कुष्ठ रोग मुक्त व्यक्तियों की संज्ञा में रखा। ग्यारहवीं विकलांगता है बौनापन, ड्वार्फिज्म। ड्वार्फिज्म की लक्षण को बताते हुए उन्होंने कहा कि व्यक्ति का कद वयस्क होने पर भी चार फुट दस इंच अर्थात एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर हो अथवा इससे कम हो। अगर कोई व्यक्ति चार फुट दस इंच से कम अथवा कि एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर का हो या इससे कम का हो तो उसे बौनापन, ड्वार्फिज्म की विकलांगता में रखा जाएगा। अब RPWD ACT में बारहवीं विकलांगता जो रखी गई वह है तेजाब हमला पीड़ित, एसिड अटैक विक्टिम। ऐसी विकलांगता से पीड़ित व्यक्तियों की पहचान लक्षणों को बताते हुए यह एक्ट कहता है कि इनके शरीर के अंग, हाथ, पैर, आंख आदि तेजाब हमले की वजह से प्रभावित होंगे, सामान्य से भिन्न होंगे, असामान्य होंगे, जले होंगे, रंग उड़ा होगा, काले धब्बे होंगे, या मूल रूप से कहा जाए तो असामान्य तौर पे दिखाई देते होंगे। इसके कारण उनके आंखों में भी दिक्कत आ सकती है, पैरों का स्वरूप भी बदल सकता है, चमड़ी भी जली हो सकती है, हाथ का स्वरूप बदल सकता है, हाथों में जलन हो सकती है, देखने पर पता चले धब्बे पड़े हों या जले हुए अंग दिखाई देते हों। इस तरीके की स्थिति अगर स्पष्टतया लक्षित होती है तो वो तेजाब हमला पीड़ित एसिड अटैक विक्टिम माने जाएंगे। अब RPWD ACT जो तेरहवीं विकलांगता की बात करता है, हम लोग उस तरफ चलते हैं। तो RPWD ACT के अंतर्गत हमारी तेरहवीं विकलांगता को परिभाषित करते हुए लिखा कि मांसपेशीय दुर्विकास, मस्कुलर डिस्ट्रॉफी।
इस प्रकार से या इस विकलांगता से पीड़ित व्यक्ति में मांसपेशियों में कमजोरी एवं विकृति दिखाई देगी, सामान्य मांसपेशियां नहीं होंगी और विकृतियां होंगी, वो सामान्य से बहुत ज़्यादा दुबले दिखाई देंगे या उनके स्वरूप में बहुत बदलाव दिखाई देगा। चौदहवीं प्रकार की विकलांगता अगर हम देखें तो उसका नाम है specific learning disability. Specific learning disability. इस प्रकार के पीड़ित व्यक्तियों में बोलने में परेशानी दिखाई देती है, सुनने में समस्या दिखाई देती है, लेखन में समस्या दिखाई देती है, साधारण जोड़ घटाना, गुणा भाग करने में समस्या दिखाई देती है, आकार पहचानने में समस्या दिखाई देती है, भार का मापन करने में समस्या दिखाई देती है, दूरी का आकलन करने में समस्या दिखाई देती है। इनमें समझ की कठिनाई प्रदर्शित होती है। अगर इस प्रकार की स्थिति दिखाई दे तो स्पेसिफिक लर्निंग डिसेबिलिटी वहाँ पर कही जाती है। अब हम लोग RPWD ACT के अंतर्गत पंद्रहवीं विकलांगता बौद्धिक निशक्तता इंटेलेक्चुअल डिसेबिलिटीज की तरफ बढ़ते हैं। उसके लक्षण बताए हैं। सीखने में समस्या, किसी समस्या के समाधान खोजने में समस्या, तार्किकता में कठिनाई, प्रतिदिन के कार्यों में, सामाजिक कार्यों में इन्हें समस्या आती है, मेल मिलाप में इन्हें समस्या आती है और सामान्य जैसा व्यवहार करने में इन्हें समस्या आती है। अब RPWD ACT के अंतर्गत सोलहवीं विकलांगता मल्टीपल स्क्लेरोसिस, दिमाग और रीढ़ की हड्डी के समन्वय में परेशानी। इस प्रकार के पीड़ित व्यक्ति में दिमाग और रीढ़ की हड्डी के समन्वय में परेशानी दिखाई देती है। अब RPWD ACT के अंतर्गत सत्रहवीं विकलांगता की तरफ जब हम लोग बढ़ते हैं तो सत्रहवीं विकलांगता को पार्किंसंस रोग, पार्किंसंस डिजीज के नाम से वर्णित किया गया है और इसके लक्षण बताए गए हैं हाथ, पैर, मांसपेशियों में जकड़न, हाथों में जकड़न, पैरों में जकड़न अथवा कि मांसपेशियों में जकड़न, तंत्रिका तंत्र प्रणाली संबंधी कठिनाई। इस प्रकार की विकलांगता से ग्रसित व्यक्तियों में तंत्रिका तंत्र प्रणाली संबंधी कठिनाइयां भी दिखाई देती हैं। अठारहवीं विकलांगता हीमोफीलिया, अत्यधिक रक्तस्राव।
चोट लगने पर अत्यधिक रक्तस्राव हो, रक्त का बहना नहीं बंद हो, रक्त बहता ही जा रहा हो, ऐसी स्थिति को हीमोफीलिया का नाम दिया गया। उन्नीसवीं विकलांगता थैलेसीमिया। थैलेसीमिया खून में हीमोग्लोबिन की विकृति अथवा तो खून की मात्रा का कम होना। बीसवीं विकलांगता sickle cell disease, sickle cell disease खून की अत्याधिक कमी, रक्त अल्पता, खून की कमी से शरीर के अंग अवयव खराब होना, इस प्रकार की स्थिति होने पर सिकल सेल डिजीज बीसवें नंबर की विकलांगता में ये लक्षण उनको बताए गए, वह इससे भी प्रेरित होगा। और RPWD ACT के अंतर्गत जो इक्कीसवें प्रकार की विकलांगता रखी गई वह बहुनिशक्तता मल्टीपल डिसेबिलिटीज रखी गई। वे बालक बालिका अथवा जन जो दो या दो से अधिक निशक्तता से ग्रसित हों, वीआई के साथ एमआर, एमआर के साथ एचआई, एचआई के साथ वीआई, या इस तरीके से जो भी परिस्थिति हो, दो या दो से अधिक निशक्तता से ग्रसित व्यक्तियों को मल्टीपल डिसेबिलिटी से पीड़ित व्यक्ति बताया गया है। आशा है सभी छात्र समझ पाए होंगे। आपको कैसा लगा कमेंट करें और हमें बताएं। लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य करें। आप लोगों का बहुत बहुत।